नमस्कार दोस्तों, मेडिकेशन Knowledge में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे खून बहने से रोकने के लिए यूज होने वाली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन टैबलेट Texakind 500 mg के बारे में और जानेंगे कि इसमें कंपोजिशन क्या है, इसका यूज कौन-कौन सी कंडीशंस के ट्रीटमेंट में किया जाता है, इसे यूज करने के side effects क्या-क्या है, किन कंडीशंस में टैबलेट Texakind का यूज नहीं करना चाहिए और इसे यूज करते समय हमें किन-किन प्रिकॉशंस का ध्यान रखना चाहिए। आइए शुरू करते हैं। Texakind tablet Mankind Pharma Limited company का ब्रांड है और इसकी एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट्स होती है। कंपोजिशन की बात करें तो इसकी प्रत्येक फिल्म कोटेड टैबलेट में Tranexamic Acid 500 mg होता है। Tranexamic Acid एक एंटी फाइब्रिनोलिटिक एजेंट है। यह ब्लड क्लोट्स को टूटने से रोकता है, जिससे ब्लीडिंग को रोका जा सकता है। Texakind tablet ब्लीडिंग रोकने के लिए यूज होने वाली सेफ मेडिसिन में से एक है। Texakind tablet के सब्स्टिट्यूट की बात करें तो इसमें ट्रेनेक्सा, ट्रेपिक, एक्सेमिक और पोज आदि फेमस ब्रांड्स मार्केट में अवेलेबल है। अब हम जानते हैं Texakind tablet के यूजेज और बेनिफिट्स के बारे में। Texakind tablet का यूज बहुत सी अनकंट्रोल्ड ब्लीडिंग कंडीशंस के ट्रीटमेंट में किया जाता है, जैसे abnormal uterine bleeding, menorrhagia, epistaxis, bleeding during pregnancy, short term management of haemorrhage, after tooth removal, cervical surgery, prostate surgery, bladder surgery आदि। अगर आपको अबनॉर्मल यूट्रिन ब्लीडिंग की समस्या है, यानी आपको पीरियड स्टार्ट होने से पहले ही ब्लीडिंग हो जाती है और यह ब्लीडिंग लंबे समय तक रहती है, तब आपको डॉक्टर्स द्वारा Texakind tablet प्रिस्क्राइब की जाती है। दूसरा, अगर आपको मिनोरेजिया की समस्या है, यानी आपको पीरियड्स के दौरान सामान्य से ज़्यादा हैवी ब्लीडिंग होती है और यह ब्लीडिंग 7 से ज़्यादा दिन तक रहती है, इस कंडीशन के ट्रीटमेंट में भी Texakind tablet का यूज किया जाता है। इसी प्रकार से एपिस्टेक्सिस की समस्या में, जिसे नोज ब्लीड भी बोला जाता है, इसमें नाक से खून बहता है, उसमें यह दवा यूज की जाती है। Texakind tablet एक ऐसी सेफ मेडिसिन है जिसका यूज प्रेगनेंसी के दौरान ब्लीडिंग होने के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है। इसके अलावा किसी भी प्रकार की चोट लगने की स्थिति में ब्लीडिंग को रोकने के लिए और किसी भी प्रकार की सर्जरी के बाद, जैसे tooth removal, cervical surgery, prostate surgery व ब्लैडर सर्जरी आदि के बाद ब्लीडिंग को रोकने के लिए Texakind tablet का यूज़ किया जाता है। अब हम जानते हैं कि Texakind tablet को यूज़ करने के side effects क्या-क्या है। ज़्यादातर लोगों में इसे यूज़ करने से किसी भी तरह के side effects दिखाई नहीं पड़ते, लेकिन इसके पॉसिबल side effects हैं सिर दर्द होना, दस्त लगना, कमर दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द व जोड़ों में दर्द होना।
इसके अलावा नाक बंद हो जाना, त्वचा पीली पड़ जाना आदि। इन सभी side effects में से कोई भी side effects दिखाई पड़ सकते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की बात करें, यानी किन कंडीशंस में Texakind टैबलेट का यूज नहीं करना चाहिए। अगर आपको Texakind टैबलेट के किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है, अगर आपको ब्लड कैंसर या कलर ब्लाइंडनेस की समस्या है, अगर आपको किडनी, लीवर, हार्ट और आई रिलेटेड प्रॉब्लम है, तब आपको Texakind टैबलेट का यूज़ नहीं करना चाहिए। अब हम जानते हैं उन प्रिकॉशंस के बारे में जो Texakind टैबलेट का यूज़ करते समय हमें ध्यान रखना चाहिए। डॉक्टर के बताए डोज या ड्यूरेशन में दवा का सेवन करें। टैबलेट को पानी के साथ पूरा निगल लें, इसे तोड़े या चबाए नहीं। टैबलेट को खाना खाने से पहले भी ले सकते हैं और खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, लेकिन रोज़ाना एक फिक्स टाइम पर दवा लेने की कोशिश करें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।